आज की सबसे बड़ी खबर, बजट आया। एक लाइन में बजट को समझिए, हीरा सस्ता आटा महंगा। सोचिए इस देश में इलेक्ट्रिक कार हो, कार हो, बाइक हो, उसके तो दाम घटा दिए गए हैं, लेकिन जो कमोडिटीज़ है, जो खाने पीने की चीज़ है, वो बढ़ती जा रही है। लेकिन सबसे ज़्यादा नुकसान हो रहा है अडानी को। आज बजट के दिन भी अडानी के शेयर औंधे मुंह गिरे हैं और उसके साथ साथ जिन बैंकों ने लोन दे रखा है उनके भी शेयर गिर रहे हैं और अडानी अब रेस से पंद्रहवें नंबर पे चले गए हैं। मतलब सोचिए कि अडानी का डूबना देश के अर्थव्यवस्था को बड़ा नुकसान हो सकता है और खासकर एसबीआई और एलआईसी के बड़े स्टेक लगे हुए हैं, तो वो भी सबसे बड़ी खबर है। बजट में सबसे बड़ी खबर है मनरेगा का बजट घटा है, सिंचाई का बजट घटा है, हेल्थ सिस्टम का बजट घटा है, एजुकेशन का बजट घटा है। ये सबसे बड़ी खबर है जो मैं आपको बता रहा हूँ। और अडानी तीसरे नंबर से अब पंद्रहवें नंबर पे चले गए हैं, तो ये भी सबसे बड़ी खबर है। और इसीलिए लोग कह रहे हैं कि सौ ईडी की और एक, अ, हिडनबर्ग के। गौरव वल्लभ ने कहा है बजट एक लाइन में हीरा सस्ता महंगा। वहीं रामचरितमानस को लेकर लगातार विवाद बढ़ता जा रहा है, लेकिन तेजस्वी यादव और अखिलेश यादव ने स्टैंड लिया है और वो अपने नेताओं पर कार्रवाई नहीं करेंगे। इसका मतलब है कि 2024 के लिए मंडल बनाम कमंडल, सवर्ण बनाम गैर सवर्ण, उसमें अखिलेश यादव तेजस्वी यादव की कोशिश है कि किसानों को साधा जाए। ऑलरेडी किसान नाराज है, उनकी आय दोगुनी नहीं हुई। आज तेजस्वी यादव ने ट्वीट किया है कि क्या किसानों की एमएसपी दुगनी हुई? तो जाट, गुर्जर, पटेल, मराठा सब लोग दंग हैं, परेशान हैं, हैरान हैं, उनकी भागीदारी नौकरियों में नहीं बन रही है। लेकिन वहीं अब, अ, सब लोगों को लग रहा है कि ब्राह्मण समाज और खासकर सवर्ण समाज के लोग जो हैं वो वोट नहीं देंगे हमें, तो हमें उनकी ज़्यादा परवाह नहीं करनी चाहिए और जो S C, S T, O B C, minority के लोग हैं उन पर ही नज़र टिकाए रखना चाहिए। तो मूल एजेंडे पर फिर से राजनीति आ रही है जो लगातार मैं आपको बता रहा था। और चार दिन हो गए अडानी समूह का लाखों करोड़ का नुकसान पर रोज रात को आम भाषा में खबर समझाने वाले चैनल मुंह सिले हुए हैं, ये राजीव रंजन ने ट्वीट किया है। और मुद्दा रामचरितमानस नहीं है, नेता अपनी राजनीति चमकाने के लिए रामचरितमानस की पंक्तियों का रोजगार, बेरोजगारी। और सोचिए चार लोगों को गिरफ्तार किया गया था, अ, रामचरितमानस जलाने के आरोप में। उसके बाद यूपी में लगातार S C, S T, O B C, minority के लोग एकजुट हो रहे हैं, गोलबंद हो रहे हैं। लेकिन सबसे खास बात है कि रामचरितमानस के समर्थन में सिर्फ ब्राह्मण समाज दिख रहे हैं, ठाकुर समाज, जाट, गुर्जर, पटेल, मराठा ये सामने नहीं आ रहे हैं। तो हिंदू मुस्लिम वाला स्कैम भी नहीं चल रहा है, सरकार के गले की फांस हो गई है, उसको न उगलते बन रहा है न निगलते बन रहा है, क्योंकि मसला वो भी सिका गया है जिसकी आबादी लगभग पैंसठ परसेंट है। और ये बांदा का वीडियो है, सोचिए जीआरपी थाने के अंदर घुसकर विहिप और बजरंग दल के लोगों ने बवाल काटा। आप सोचिए कोई दूसरा कोई मुसलमान होता, दलित पिछड़ा होता तो उसको राष्ट्रद्रोही घोषित कर दिया जाता और ये सबसे बड़ी खबर है जो मैं आपको दिखा रहा था। और ये एक शर्मनाक वीडियो देखिए, पीयूष बेवले ने शेयर किया है। किसान जिस अन्न को खून पसीने से पैदा करता है उसी अन्न में शिवराज सरकार कंकर पत्थर मिलवा रही है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल है। दो बच्चे को किस तरह से यूपी में बकरी का चारा लेने गए दो भाइयों को तालिबानी सजा, हम तस्वीरें नहीं दिखा सकते हैं। और modi जी पचास एयरपोर्ट बनाएंगे, किसको देंगे? लव जिहाद, लव जिहाद। लगातार महाराष्ट्र में हिंदू मुस्लिम की राजनीति सब सवाब पर है और महाराष्ट्र में सरकार होने के बाद बावजूद भी रैलियां निकाली जा रही है, क्योंकि प्रकाश अंबेडकर, एनसीपी, CONGRESS और शिवसेना एक मोर्चे पर है। और भाजपा सरकार बुलडोजर की जगह एम्बुलेंस पर ध्यान देती तो उत्तर प्रदेश में हाल न होता है। देखिए, एक परिवार ठेले पर अपने मरीज को ले जाने के लिए निर्भर है। लेकिन सबसे बड़ी खबर है पीएम केयर फंड्स, सुना था नाम आपने, जिसमें आपकी सैलरी भी गई थी सरकारी कर्मचारियों की, जिसमें सारी सरकारी नवरत्न कंपनियों ने पैसा दिया था, सबने दिया था। हाई कोर्ट में सरकार ने कहा है कि PM care funds not a fund of government of India. PM care fund कोई सरकारी नहीं है जिसके तहत आरटीआई के तहत उसको लाया जाए, तो पीएम केयर फंड को प्राइवेट घोषित कर दिया गया है। और यूपी के मेरठ में दो लड़कों को रौंद दिया थार से। रणविजय ने लिखा है कि आपको पता है थार से रौंदने वाली कौन सी पार्टी है, ऐसे उन्होंने लिखा है। और काश Adani ने धीरेन्द्र शास्त्री से पर्चा बनवा लिया होता तो आज लुटिया न डूबती। बजट के दिन भी उनका लुटिया डूबा हुआ और देश गुलाम हुआ। इसके जिम्मेदार के नाम पर आपने किसी ब्राह्मण का नाम नहीं सुना, क्यों? चंद्रभान ब्राह्मण शाहजहां के औरंगजेब के। तो ये इस तरह के ट्वीट्स लिखे जा रहे हैं। और समस्त महिला समाज एवं शूद्र वर्ण के सम्मान की बात क्या किया, मानो पहाड़ टूट गया। स्वामी प्रसाद मौर्य अभी भी बैक टू पवेलियन नहीं हो रहे हैं। और पहले इन संतों के पास सारी दिव्य शक्ति थी। जितने ब्राह्मण समाज के लोग नाराज हैं, लोग उन पर तंज कर रहे हैं कि आप तो बड़े आदमी हैं, आप लोग तो श्राप से लोगों को जला के भस्म कर देते थे, तो श्राप दे दीजिए, केस क्यों दर्ज कराना, गर्दन काटने पर जीव क्यों एक इक्कीस लाख का इनाम है। वैदिक धर्म में श्राप देने की परंपरा है, भस्म करने की परंपरा है, तो कर दीजिए। तो लगातार S C S T O B C minority के लोग और किसान जातियां एकजुट होते दिख रहे हैं। फिलहाल रामचरितमानस के मुद्दे पर ब्राह्मण समाज अकेला पड़ गया है। मैं जितने ट्वीट्स देख रहा हूं सब में ब्राह्मण समाज जरूर इसके खिलाफ है, चाहे किसी भी पार्टी के हों, वो रामचरितमानस के उन चौपाइयों के पक्ष में हैं, लेकिन किसान जातियां और तमाम S C S T O B C minority के लोग उनका साथ नहीं दे रहे हैं। ये बड़ा फैक्ट है। ये आज की बड़ी खबरें थी। बजट सोचिएगा जरूर कि हीरा सस्ता और आटा महंगा। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।